हेलो बच्चों, तो क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक? तो चलो लेकर आया मैंने आपके लिए फिर से moving charges and magnetism से इंपॉर्टेंट objective question. जी हाँ, physics में ही आज हम लोग जानेंगे magnetism के बारे में और magnetism से इंपॉर्टेंट objective question, ठीक है। तो देख लीजिए इंपॉर्टेंट objective question मैं आपके सामने लेकर आया हूँ और साथ में subjective भी। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करना और ऑल जरूर करना, ठीक है ना, बेल आइकन को, ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए और आपके पास वीडियो पहुंच सके, ठीक है। तो चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर इसके पिछले वीडियो अगर आप नहीं देखें तो जल्दी जाकर देखिए, बड़ा ही मज़ेदार objective question मैं डाला हूं। इसके पिछला जितने भी चैप्टर था मैंने सबसे इंपॉर्टेंट objective और subjective question upload कर चुका हूं। आप चाहिए तो इस वीडियो के प्लेलिस्ट में, ठीक है ना, जाकर देख सकते हैं, ठीक है, या फिर इसका मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है ना, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट, ठीक है। 12th class physics important जो हमारे 2023 में होने वाला है, चलिए स्टार्ट करें। तो देखिए पहला question क्या करता है आपका, पहला question आपका कहता है, देखिए मजेदार question कहता है the magnetic moment of a current carrying a coil of radius R, ठीक है ना, and number of turns in various as. कहता है कि एक सर्कुलर कॉइल है भाई, क्लियर, और इसकी रेडियस है आर, और ये करंट कैरिंग मतलब इसमें करंट जा रहा है, तो इसकी जो मैग्नेटिक मोमेंट जो बनेगी वो किस पर डिपेंड करेगा, वेरियस किसके अनुसार चेंज करेगा। तो आपका आपका यहाँ पर आपका ऑप्शन दे रखा आर के पावर फोर पर, कि आर के पावर टू पर, कि वन बटा आर के पावर फोर, या आर पर। ये आर क्या है? तो सर ये आर जो है ना वो रेडियस है। ये आर क्या है? रेडियस, इस सर्कुलर कॉइल की रेडियस। तो मैं आपको बता देता हूँ कि सर्कुलर कॉइल के लिए मैग्नेटिक मोमेंट की जो फार्मूला होती है एम इक्वल टू वो आपका होता है एन आई, ठीक है ना, ए, ये आपका फार्मूला होता है। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ टर्न्स, आई का मतलब होता है कि उस टर्न्स में फ्लो होने वाली करंट, और आई का, ए का मतलब होता है क्रॉस सेक्शन एरिया। और जब इस क्रॉस सेक्शन एरिया जो कैसा होता है तो बोलिएगा सर वृत्ताकार, तो यहाँ पर एरिया की जगह क्या लिखिएगा, two pi sorry pi R square लिखिएगा। तो आपका एम जो हो जाएगा एम बराबर एन आई और इंटू में इंटू में सॉरी इंटू में पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, क्लियर। तो ये जो मैग्नेटिक जो मोमेंट है जी, ठीक है ना, मैग्नेटिक मोमेंट वो रेडियस के क्या बता रहा है, हाँ, रेडियस के समानुपाती बता रहा है, लेकिन स्क्वायर वाला ना जी, तो इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा बी इज द राइट। बोलो समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। दूसरा कह रहा है ना आपका कि magnetic field at the centre of a circular current carrying, circular current carrying, देखिए एक आपका ये सर्कुलर कॉइल दे दी, इस सर्कुलर कॉइल के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितना बनता है, ठीक है, ये आपको बताना होगा। तो आपके लिए आपको पता होना चाहिए कि इस पर जो बनता है ना वो आपका, ठीक है, वो आप वो होता है, देखिए क्या होता है, होता है आपका mu naught I upon two R. क्या होता है? Mu naught I upon two R. ये आपका एक सर्कुलर कॉइल के द्वारा उसकी सेंटर पर बनने वाली मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है। तो ये आपको ऑप्शन कहाँ दिख रहा है? तो आपका ऑप्शन में बी इज द राइट होगा कि नहीं? अगर हाँ, अगर कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स दिया हो तो आप कुछ ना करिए, बस यहाँ से एन से मल्टीपल कर दीजिए, आपका वही हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड बी का फॉर्मूला। किसके लिए? तो एक सर्कुलर कॉइल के लिए उसके सेंटर पर फॉर्मूला होता है, समझे? तो चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में आपका क्या कहता है? The S I unit of magnetic field. बड़ा ही आसान है यार, ये तो टेन क्लास के बच्चे भी बता देगा। तो यहाँ पर S I unit of the magnetic field का जो होता है वो आपका टेस्ला होता है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन देख लीजिए। चौथा क्वेश्चन आपका कह रहा है ना कि व्हेन द चार्ज पार्टिकल, क्या लिखे हैं? When the charge particle move in combined magnetic and electric field then force acting is no. कहता है ना एक चार्ज पार्टिकल्स क्लियर, और ये चार्ज पार्टिकल्स मूव्स कर रहा है। एक मान के चलिए इलेक्ट्रिक फील्ड में भी, ये मान लीजिए ऊपर में इलेक्ट्रिक फील्ड है और इधर मान लीजिए आपका ये मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में इस डायरेक्शन में मोशन कर रहा है। तो बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से पर टोटल फोर्स कितना लग रहा होगा? तो टोटल फोर्स देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इस पर टोटल लगने वाला फोर्स को लोरेंट्ज़ फोर्स कहते हैं, सिंपल सी तो बात है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की वजह से एक चार्ज पर लगने वाला फोर्स को कहा जाता है लोरेंट्ज़ फोर्स। अब सर वो लोरेंट्ज़ फोर्स कितना होता है सर? तो आपको पता होना चाहिए लोरेंट्ज़ फोर्स कितना होता है। तो बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर कितना फोर्स होगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से? तो बोलिएगा सर ई क्यू, बड़ा सिंपल था। प्लस टोटल फोर्स निकल रहा है और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से कितना निकलेगा? तो बोलिएगा क्या क्यू भी वी बी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? तो इस तरह से आपका ये टोटल लोरेंट्ज़ फोर्स का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से आप क्यू कॉमन ले लीजिएगा तो आपका क्या निकल जाएगा? तो यहाँ पर अगर आप क्यू कॉमन ले लेते हैं तो आपका ई प्लस, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, भी बी हो जाएगा। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, लोरेंट्ज़ फोर्स का फॉर्मूला हो जाएगा, आपको पता होना चाहिए, क्लियर। तो इस तरह से आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की वजह से एक चार्ज पर लगने वाला फोर्स लोरेंट्ज़ फोर्स होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सीधा राइट। क्लियर हुआ? चलिए आगे चलते हैं। आगे पांच में क्या कहता है आपको ध्यान से देखिएगा। तो पांच में आपका कहता है कि मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है ना, एट एनी पॉइंट, ठीक है ना, inside the solenoid, a straight solenoid is given as. कहता है कि एक सोलेनॉइड है, तो जब ये एक सोलेनॉइड होगा तो इस सोलेनॉइड पर, इस सोलेनॉइड के अंदर में मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा, करंट कैरिंग की वजह से इस करंट कैरिंग होगा तो बनेगा, अंदर में कितना बनेगा। देखिए सोलेनॉइड के बाहर जो फील्ड होता है मैग्नेटिक फील्ड वो जीरो होता है, ये आपको पता होगा। तो अंदर में कितना होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो अंदर में जो होता है वो आपका बी बराबर होता है, ठीक है ना, म्यू नॉट क्या होता है, म्यू नॉट एन आई, क्या एन आई, ये आपका करंट है, ठीक है, ठीक है ना, इस बात को याद रखना। ये है total number of turns N बतावेंगे। पर यूनिट के कहेगा तो आपको यहाँ एन बट्टा, ठीक है ना, पर यूनिट लेंथ का अगर बात करेगा तो यहाँ पर ये आपका एन हो जाएगा। अगर बड़का वाला कहेगा, टोटल कहेगा तो यहाँ पर आपका एन के अनुसार से, ठीक है ना, म्यू नॉट बड़ा एन बटा एल इंटू आई हो जाएगा ये आपका। क्लियर, मतलब एन बराबर आप लिख सकते हैं क्या, एन बटा एल, समझे। एन का मतलब होता है कि टोटल लेंथ में नंबर ऑफ टर्न्स को एन एल बोलते हैं। तो एन लेंथ, तो एन टर्म्स में कितना होगा, तो एन बटा एल हो जाएगा ना एल लेंथ में। तो इस तरह से आप इसको या फिर इसको याद रखिएगा, ये आपको रूप में पूछ सकता है। तो इसके अंदर में आपका मैग्नेटिक फील्ड जो होता है सोलेनॉइड के, वो mu naught N I, clear, जिसे आप म्यू नॉट एन बड़का एन बटा आई, सॉरी, एन आई बटा एल भी लिख सकते हैं, क्लियर। और एक बात और आपको बता देता हूं कि अगर आपको सोलेनॉइड के पास पूछे, नियर में पूछे, ध्रुव के पास पूछे, तो आपको आधा कर देना है, यानी कि म्यू नॉट आपको इसी के आधा कर देना, इसी का आधा हो जाएगा, क्लियर। तो याद रखिएगा यहाँ पर फिलहाल हम लोग को पूछा है कि सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, बी बराबर mu naught N I. Clear हुआ। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका कहता है छः में कि cyclotrons is a device used. Cyclotron के बारे में आप सुने होंगे, वो किस प्रकार का डिवाइस है। आपका ऑप्शन कहता है so slow down charge particles, क्या ये पार्टिकल्स के मूव्स को स्लो कर देता है, वेलोसिटी को कम करता है, उसके लिए वो एक प्रकार की डिवाइस है। या बी में कहता है कि पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट करता है, या सी में ऑप्शन है कि चार्ज पार्टिकल्स को स्टॉप करता है, डी में इनमें से कोई नहीं। तो देखिए साइक्लोट्रॉन जो होते हैं, कौन साइक्लोट्रॉन जो होते हैं वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट कराते हैं, क्लियर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the right, ठीक है। चलो अगला देखते हैं question नंबर सात में क्या कहता है। कहता है the magnetic field at the centre of the circular loop of area A is B, ठीक है ना, the magnetic moment of the loop wire will be, क्या होगा। तो देखिए आपको यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा magnetic field at the centre of a circular loop of the area A, A area वाला के पास, ठीक है ना, बी एक है, तो उसके लिए मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या होगा, मैग्नेटिक मोमेंट, ठीक है ना। तो यहाँ पर the magnetic moment of the loop wire will be, magnetic moment आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर जो आपका राइट होगा उस साथ का वो option number C is the right होगा। क्या होगा, टू बी ए, ठीक है ना, बटा mu naught root under A बटा पाई इज द राइट आपका होगा। क्लियर, याद रखिएगा option number C is the right, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला देखते हैं question नंबर आठ में क्या कहता है। कहता है charge moving with uniform uniform velocity produces, कहता है ए चार्ज मूविंग, क्या कहता है, एक charge moving with uniform velocity. यहाँ पर आपका ऑप्शन कहता है ए में कि ओनली एन इलेक्ट्रिक फील्ड, और बी में कहता है ओनली ए मैग्नेटिक फील्ड, और सी में कहता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, और डी में कहता है नॉन ऑफ these. देखिए ये बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट है जी, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर कह रहे हैं कि चार्ज पार्टिकल्स, क्या एक चार्ज पार्टिकल्स यूनिफॉर्मली वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, और इस कंडीशन में इसका एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, जीरो। कितना हो जाएगा, जीरो। कितना होगा? जीरो। यानी कि एक जीरो एक्सेलरेशन के साथ कोई एक चार्ज पार्टिकल्स मूव्स करेगा तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा? तो आपको पता होना चाहिए दोनों प्रोड्यूस कर सकता है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड भी और मैग्नेटिक फील्ड भी, और ये दोनों को कॉम्बिनेशन को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कहा जाता है। तो इसलिए आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल्स, ठीक है ना, वेरिएबल वेलोसिटी के साथ मोशन करता है, दैट मीन्स एक्सेलरेशन उत्पन्न किए हुए एक्सेलरेटेड पार्टिकल्स जिसको बोलेंगे एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स, हमेशा क्या उत्पन्न करेगा? सिर्फ और सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड करेगा। और जब चार्ज पार्टिकल्स की सिर्फ रेस्ट में होगा तो ओनली फॉर वो इलेक्ट्रिक फील्ड करेगा। तो आपको याद ये रखना है कि अगर इलेक्ट अगर चार्ज रेस्ट में हो तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड, अगर चार्ज मोशन करता हो, लेकिन दो तरह का मोशन होता है, एक यूनिफॉर्मली एक नॉन यूनिफॉर्मली, मतलब एक कांस्टेंट के साथ एक वेरिएबल के साथ। तो कांस्टेंट के साथ अगर चार्ज पार्टिकल्स मोशन करता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, दैट मीन्स दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करेगा। लेकिन अगर कोई चार्ज पार्टिकल्स वेरिएबल के साथ मोशन करता है, एक्सेलरेटेड के साथ मोशन करता है, तो वह केवल और केवल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, समझे? तो इस तरह से आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा पूछने के अनुसार से यूनिफॉर्मली में सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, मतलब दोनों। क्लियर हो गया? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ में। नौ में कहता है dimensional of the magnetic field, magnetic field का डायमेंशनल फार्मूला क्या हो? एफ बराबर लिख लीजिए क्यू भी बी, तो यहाँ से आपका बी बराबर कुछ हो जाएगा जी, तो force upon force upon Q V होगा कि नहीं होगा? बोलिए, फोर्स बराबर क्यू अपॉन भी हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ से आप तोड़ के इसे लिख सकते हैं कि ऊपर में लिख लीजिएगा के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये आपका हो गया फोर्स का, ठीक है ना। नीचे क्यू मतलब चार्ज, चार्ज का लिखिएगा एम्पियर सेकेंड लिखिएगा, और फिर नीचे क्या लिखिएगा मीटर पर सेकेंड, तो सेकेंड ऊपर चल जाएगा कि नहीं, तो सेकेंड से सेकेंड को काटा जी, तो मीटर से मीटर को काटा जी, तो क्या बचा के जी पर सेकेंड स्क्वायर एम्पियर। तो यहाँ आपका हो जाएगा एम और एल के पावर जीरो, चूंकि मीटर तो नहीं है, और टी के पावर माइनस में टू हो जाएगा, क्लियर। और एम्पियर नीचे तो ऊपर जाकर माइनस में हो जाएगा ए के पावर। तो बताइए आपका ऑप्शन कौन सा मिल रहा था? आपका ऑप्शन नंबर ए इधर राइट। बोलो समझ में आया? चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका टेन में क्या कहता है। टेन में आपका कह रहा है क्वेश्चन में कि एस आई यूनिट, ठीक है ना, S I unit of magnetic moment, magnetic moment का एस आई यूनिट क्या होता है? मैग्नेटिक मोमेंट, तो आपको पता होना चाहिए कि मैग्नेटिक मोमेंट बराबर फार्मूला क्या होता है। तो मैं बताऊं, तो देखिए क्या आपका ऑप्शन दे रखा है, आपका ऑप्शन ए में दे रखा है जूल, ठीक है ना, जूल टेस्ला ऊपर में माइनस टू, और बी में ऑप्शन दे रखा है एम्पियर मीटर स्क्वायर, और सी में आपका दे रखा है जूल टेम्पर जूल टेस्ला, और डी में आपका ऑप्शन दे रखा है एम्पियर मीटर इनवर्स। तो देखिए मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का जो फार्मूला होता है जी एम बराबर, वो आपका होता है number of turns करंट और एरिया, क्रॉस सेक्शन एरिया है, ये आपका फार्मूला होता है। तो यहाँ सब तो बना ही सकते हैं ना, नंबर ऑफ टर्न्स का तो कोई भी एक यूनिट नहीं होगा। एरिया का थी करंट का क्या होगा, एम्पियर, और एरिया का मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर मीटर स्क्वायर बन गया और का, यानी कि option number B is the right. बड़ा ही आसान था। चलो अगला question देख लेते हैं हम लोग, question नंबर किसका, ग्यारह का, S I unit of pole strength, pole strength का एस आई यूनिट क्या होता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा option number C is the right, ampere metre, ampere metre is the right answer, ठीक है ना, याद रखिएगा। चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग question, ठीक है ना, question नंबर आपका बारह में S unit of the magnetic flux, magnetic flux का यूनिट क्या होगा जी, तो सी वेबर, ये सब तो आपको पता ही होगा। चलिए तेरह के देख लीजिए क्या कहता है, कहता है magnetic dipole moment is the vector quantity direction from, directed from. देखिए आपको पता होगा कि एक बार मैग्नेट के एक साउथ और नॉर्थ के बीच को मिलाने वाले जो साउथ और नॉर्थ जो होते हैं पॉइंट, उसकी सेंटर को क्या किया जाता है, एक छोटा डिस्टेंस टू ए के द्वारा या टू एल के द्वारा सेपरेटेड होता है, ठीक है ना। तो इसकी पोल स्ट्रेंथ और उसके डिस्टेंस के दूरी को क्या कहते हैं, गुना को कर देंगे तो क्या मिल जाता है, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट मिल जाता है। यानी कि मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होती क्या है, pole strength clear into into दोनों में से कोई भी एक pole strength into two A, दोनों के बीच का डिस्टेंस, इसको बोलते हैं मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। या फिर आपको मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट में एक और फार्मूला आपका होता है, क्या भी जैसे बताए थे, N I N I A, ये आपका फार्मूला होता है। ये दो गो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का फार्मूला, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको पूछा कि मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन किधर होता है, तो आपको याद रखना चाहिए साउथ से नॉर्थ की तरफ होता है। जिस प्रकार से इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट में नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है पी का, उस तरफ एम का होता है साउथ से नॉर्थ की तरफ, यानी आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। चलिए आपका question नंबर चौदह में कहता है a bar magnet of magnetic moment M is the cut into two parts of the equal length, the magnetic moment is the other part. कहता है ना कि एक जैसे मान लीजिए एक बार मैग्नेट का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होगी, मान लेते कितना आपका एम, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कितना दे रखा है एम, एक बार मैग्नेट का, और इसे इक्वल पार्ट में काट दिया जाता है। क्या किया जाता है, काट। अगर हम लोग क्या करते हैं इसके एक्सिस के अलोंग काटते हैं जी, तो इसकी प्रत्येक पार्ट का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट आधा हो जाएगा। क्लियर, उधर का भी इधर का भी, और इसके साथ साथ पोल स्ट्रेंथ भी आधा हो जाएगा, समझे। लेकिन अगर हम इसको वर्टिकली काटते हैं तो याद रखिएगा इसकी पोल स्ट्रेंथ में कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट भी आधा हो जाता है। तो सवाल ये बनता है कि अगर आप एक बार मैग्नेट को चाहे तो हॉरिजॉन्टली में मतलब एक्सिस के लॉन्ग इक्वल पार्ट में काटिए, चाहे तो वर्टिकली के रूप में काटिए, हमेशा मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट आधा होता है। लेकिन लेकिन एक्सिस के लॉन्ग काटने पर ही पोल स्ट्रेंथ आधा होता है और वर्टिकली काटने पर पोल स्ट्रेंथ सेम रहता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा आप। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बी, क्योंकि आप कैसे भी काटिए मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट आधा हो जाता है, पोल स्ट्रेंथ भलो नहीं होता है। I hope कि आपको समझ में आ रहा है। क्लियर। चलो पंद्रह के देखो क्या कहता है, कहता है कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर प्रोड्यूस, एक करंट कैरिंग कंडक्टर क्या प्रोड्यूस कर सकता है भाई, क्या प्रोड्यूस करता है। देखिए आपका हो सकता है चाहे तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कर सकता है, मैग्नेटिक फील्ड दोनों कर सकता है ना, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C the right, both दोनों, ठीक है। चलो सोलह में आपका क्या रखा है ना कि the magnetic field at a distance R from a current element varies. कहता है आपका, आपका सोलह में कि magnetic field at a distance from a current element varies, एक करंट एलिमेंट्स वेरियस के द्वारा आ, उसका मैग्नेटिक फील्ड किस चीज़ पर डिपेंड करता है। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा सोलह का, वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वन बट्टा आर स्क्वायर पर आता है, ठीक है ना। तो इसको ऊपर भेज दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ना। तो इस तरह से आपका option number D is the right हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है, सत्रह का, सत्रह का आपका कहता है आपका यहाँ पर ही कि the magnetic induction field due to a long straight conductor carrying at a distance R is, ठीक है ना। मैग्नेटिक इंडक्शन फील्ड मतलब मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होगा एक लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर कैरिंग के लिए। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो आपका option number C is the right, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड बराबर जो होगा आपका एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर two mu naught I upon four pi R, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए यानी कि option number C is the right. चलो अठारह का देखो, कहता है if a current I flow along an infinity long straight thin hollow tube then the magnetic field at point inside the tube. तो इस कंडीशन में क्या होगा, देखिए अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की बात करेंगे यहाँ पर लॉन्ग स्ट्रेट वायर के लिए, तो यहाँ पर आपका मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाता है, क्लियर, इस बात को याद रखिएगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं सोलेनॉइड के लिए, तो सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड जो फार्मूला होता है वो आपको मैं बताया था कि म्यू नॉट एन आई होता है, या फिर इस एन के जगह आप लिख सकते हैं एन बाई टू, ये बड़ा एन का मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्न्स, और ये per unit length of, sorry sorry यहाँ पर एल होगा, गलती हो गई, यहाँ पर एल होगा, ठीक है। तो इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक अगर कंडक्टर बोलेगा इन्फिनाइट लॉन्ग स्ट्रेट थिन के हॉलो जो खोखला होता है उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता है, ठीक है ना, यानी कि ऑप्शन में जीरो इज द राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर, उन्नीस में कि if two parallel wire carry current in the same direction तो द फोर्स बिटवीन देम। देखिए कह रहा है ना कि एक दो को कंडक्टिंग वायर, क्लियर, और दोनों में करंट की डायरेक्शन सेम जा रहा, इसमें भी आई इसमें भी आई, तो सेम डायरेक्शन में जा रहा है, <coughs> ठीक है। तो सेम डायरेक्शन में जा रहा होगा तो उस कंडीशन में ये दोनों के बीच में किस तरह का फोर्स लगेगा, तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर ही, यहाँ पर जो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका अट्रैक्टिव। देखिए ये भी इस डायरेक्शन में फोर्स लगाता है और ये भी अपने तरफ खींचता है, दोनों अट्रैक्टिव करेगा। अगर सेम डायरेक्शन में करंट बह रहा है तो अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा दोनों तारों के बीच में, अगर अलग अलग डायरेक्शन में बह रहा है करंट तार में तो दोनों तार के बीच में लगने वाला फोर्स रिपल्सिव फोर्स होगा, लेकिन यहाँ पर सेम डायरेक्शन की वजह से अट्रैक्टिव हो जाएगा। इसीलिए, इसीलिए क्या होता है बीच में हम लोग को पुलों पर क्या होता है, पोलों पर फराटी दिया जाता है, जब पोल से गुजारा जाता है खंबे के द्वारा, तो इलेक्ट्रिक खंबे के द्वारा तब फराटी दे देते हैं या फिर किसी प्रकार का डंडा दे दिया जाता है। I hope कि आपको पता ही होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा कि यहाँ अट्रैक्टिव होता है ताकि ये सटे नहीं, तो यहाँ पर सेम डायरेक्शन में करंट बहाने की वजह से अट्रैक्टिव होगा, option number B the right. चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग बीस में।
Ampere circuital theorem law is the analogous to, मतलब एम्पियर सर्किटल लॉ जो होता है वो किसके लिए फॉलो होता है, ठीक है ना, मतलब किस पर डिपेंडेंट ज़्यादातर होता है, मतलब किस पर लॉ, लॉ को किसे भी कहा, इसको मतलब एम्पियर सर्किटल लॉ को किसे और कहा जा सकता है। तो आपका 20 का यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो आपका option number C is the right होगा, यानी कि गॉसेस थ्योरम। क्लियर। चलिए आगे, क्योंकि क्लोज लूप के लिए होता है ना, इसीलिए दोनों क्लोज लूप के लिए होता है। Biot Savart's law is the analogous, ये बायोट सावर्ट्स किसके लिए होता है, तो ये कूलम्ब्स लॉ के लिए होता है। बायोट किसके लिए, Coulomb's law, option number A is the right. याद रखिएगा आपका objective पूछ सकता है। आगे S unit of the absolute permittivity of the free space, यानी कि म्यू नॉट, ना कि एब्सोल्यूट नॉट, याद रखिएगा म्यू नॉट का पूछा है यूनिट क्या होता है अब, ठीक है। तो question नंबर 22 का आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, वेबर पर मीटर एम्पियर भी और हेनरी, हेनरी मीटर भी, यानी कि option number C the right दोनों होता है। चलो आगे, अगला कहता है 23 का बहुत इंपॉर्टेंट question जी कि vectorially the Biot Savart's law is stated as, कहता है वेक्टर फॉर्म में, किसको, वेक्टर फॉर्म में, ठीक है ना, बायोट सावर्ट्स लॉ का इक्वेशन कौन होगा। तो देखिए आपका इस तरह से ये यहाँ पर है, एक आपका ये वाला है, एक तो आपका ये वाला है। तो देखिए मैं आपको एक चीज़ आपको बताता हूँ, ठीक है ना, यहाँ पर लोग अक्सर लेकिन क्या होते हैं ना, कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए अगर आपके ऑप्शन में ये वाला और ये दोनों दिया रहे, ठीक है ना, तो उस कंडीशन आपको ये वाला राइट मारिएगा। अगर आपका ये वाला नहीं दिया रहा है, बट्टा में आर क्यू, ये डिस्टेंस की वजह से ये आर क्यू नहीं दिया रहे, तो आपको ये मारिएगा वेक्टर फॉर्म में, यानी कि डी बी बराबर mu naught four pi into I D L गुने आर बट्टा आर स्क्वायर, ये मारिएगा। अगर ये नहीं रहता है तब, ये नहीं रहता है तब की बात कर रहे हैं हम, समझ रहे हैं, ये नहीं रहेगा तब, वरना आपको आर क्यू वाला ही मारना पड़ेगा, यहाँ आर क्यू है, क्लियर, ये वाला आपको मारना पड़ेगा, ठीक है, बोलो क्लियर। तो चलिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर, ठीक है ना, बी इज द राइट हो जाएगा, बी इज द आपका सही चल जाएगा। चलो question नंबर हम लोग आते हैं, हम लोग 24 में बहुत इंपॉर्टेंट है जी, इसको भी याद रखिएगा। Lorentz force is, Lorentz force इसमें कौन सा होगा, एफ बराबर क्यू, ठीक है ना, बी इंटू we, या एफ बराबर Q V Q B V, और एफ बराबर को Q into B V into V N cap, और एफ बराबर ई इंटू क्यू। तो आपको कौन सा राइट होगा? तो देखिए आपका यहाँ पर आपको एक जानकारी आपको बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट, इसके लिए मैं बताना चाहता हूँ। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए, ऊपर जगह नहीं था तो देखिए अगर यहाँ पर ही बात बोला लोरेंट्स फोर्स, तो लोरेंट्स फोर्स पर फार्मूला क्या होता है, तो सिंपल सी बात है, तो लोरेंट्स फोर्स पर होता है कि टोटल फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से लगने वाला, तो बोलते हैं इसको ई क्यू, चलो ठीक है भाई, प्लस और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से चार्ज पर लगने वाला फोर्स हो जाता है क्या, क्यू भी बी हो जाता है, समझे। तो यहाँ से आप क्यू जब एलसीएम लीजिएगा, क्यू सॉरी क्यू एलसीएम कहते हैं, क्यू कॉमन लीजिएगा, तो यहाँ पर आपका ई आवेगा, गुड, और यहाँ पर आपका we into B आवेगा, बोलो आवेगा कि नहीं।
जो कि एक वेक्टर फॉर्म में इसको मैं बना देता हूँ, देखो वेक्टर फॉर्म में, ठीक है। तो अगर ये आपका वेक्टर फॉर्म में लोरेंट्ज़ फोर्स का फार्मूला राइट हुआ, आपका ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन आपका ये ऑप्शन नहीं है, क्योंकि अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा तो सोचिए अगर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा तो ई के वैल्यू कितना होगा, जीरो। तो उस कंडीशन में क्या होगा, Q bracket V into B. तो इसीलिए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C the right. समझ में आया? चलो आगे question देख लेते हैं, ठीक है। अगला question आपका 25 में कर रखा है कि moving coil galvanometer is converted to volt meter by connecting, by connecting मतलब एक गैल्वेनोमीटर से वोल्ट मीटर में कनेक्ट करने के लिए, मतलब कन्वर्ट करने के लिए हम लोग, ठीक है ना, एक रेसिस्टेंस को, एक लार्ज रेसिस्टेंस को या फिर स्मॉल रेसिस्टेंस को किस में जोड़ते हैं, ठीक है, पैरेलल में किस सीरीज में, ये आपका राइट, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट objective question है। तो 25 का जो आपका राइट आंसर होगा वो option number B is the right. इसमें क्या होता है ना कि जब गैल्वेनोमीटर से हम लोग वोल्ट मीटर कन्वर्ट करते हैं तो लार्ज रेसिस्टेंस को सीरीज में कंबाइन करते हैं, और अगर ए मीटर में कन्वर्ट करना है, गैल्वेनोमीटर को ए मीटर बनाना है, तो आपका शंट रेसिस्टेंस मतलब बहुत छोटा रेसिस्टेंस को पैरेलल में कंबाइन करना पड़ता है। आपको यह याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंने 26 में एक question भी आपको दे दिया हूँ, पूछा गया question, a shunt is a low resistance, जैसा कि आपको पता है वो गैल्वेनोमीटर में कनेक्ट कैसे किया जाता है, तो पैरेलल में किया जाता है, option number B is the right, ठीक है। चलो 27 के device to convert electrical energy to magnetical energy is called, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैग्नेटिकल एनर्जी में बदल दे। इलेक्ट्रिकल मतलब होता है कि धारा देवेंगे ना तो घूमे लगेगा कोयल, ऐसा किसमें होता है, तो मोटर में, यानी कि ऑप्शन नंबर इधर राइट। और जनरेटर या डायनामो में क्या होता है कि जब घुमाते हैं ना उसमें तब धारा मिलता है, यानी कि ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलने वाला काम करता है डायनेमो, जबकि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाला होता है मोटर। तो हमको यही पूछा था, तो आपका राइट आंसर बी होगा। क्लियर। चलिए question नंबर 28, an ideal ammeter, ideal ammeter के पास रेसिस्टेंस कितना होता है, तो आपको बोलना चाहिए जीरो होता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर ए राइट। आपका 29 में कर रखा है कि an ideal volt meter is, ideal volt meter का रेसिस्टेंस तो इन्फिनाइट होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो ऑप्शन नंबर 20 का राइट हो जाएगा। 30 में देखिए resistance of the galvanometer is equal to, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी वीवीआई लगा लीजिएगा जी, ठीक है ना। एक गैल्वेनोमीटर का रेसिस्टेंस बराबर फार्मूला क्या होता है, रेसिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर समझ जाइएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, current sensitivity, current sensitivity upon voltage sensitivity का फार्मूला होता है ये आपका, बस कुछ नहीं, जैसे रेसिस्टेंस का फार्मूला कुछ होता है, इस तरह से आपको यहाँ पर समझ सकते थे। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा option number C the right. Clear. चलिए अगला question देखते हैं, 31 का क्या कहता है, magnetic field induction along the axis, axis के अलोंग मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the right, B बराबर म्यू नॉट, ठीक है ना, एन आई अपॉन टू, into cos theta one minus theta two, यानी कि option number is the right. चलिए आप बत्तीस का देख लीजिए। बत्तीस में कहता है the magnetic field produce by pole of magnet at R distance, मतलब एक बार मैग्नेट हुआ और एक बार मैग्नेट की पोल स्ट्रेंथ होता है, तो पोल स्ट्रेंथ के द्वारा, ठीक है ना, एक पॉइंट पी पर आर डिस्टेंस पर, ठीक है ना, एक मैग्नेटिक फील्ड की फार्मूला क्या होगी। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो option number C is the right हो जाएगा। Clear, mu naught M upon four pi R square जैसे में, ठीक है। चलिए आगे तैतीस में आपका करा कहा कि magnetic field intensity on the axial line due to site magnetic dipole, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए शॉर्ट डायपोल मोमेंट के लिए पूछा है ना, मैग्नेटिक डायपोल के लिए एक्सियल लाइन पर पूछा है, तो एक्सियल लाइन पर आपका टू वाला हो जाएगा, two into M R square ना, यानी कि कहने का मतलब sorry two M into R cube हो जाएगा ना, option number C is the right हो जाएगा। कितना, तैतीस का कौन सा हो जाएगा, सी इज द राइट, यानी कि म्यू नॉट टू एम बटा फोर पाई आर क्यू, ये मैग्नेटिक फील्ड का फार्मूला एक्सियल लाइन पर है। इसी तरह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड का फार्मूला एक्सियल लाइन पर होता है कि नहीं, तो वहाँ पर कुछ ही होता है, तो वहाँ पर वन बट्टा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है ना, और टू पी मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिक डायपोल आ जाता है और नीचे में आर क्यू आ जाता है, बस इसमें यही अंतर है और कुछ नहीं। यहाँ पर ब-, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की जगह मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट हो गया और ये कांस्टेंट की जगह यहाँ पर ये कांस्टेंट आ गया। क्लियर। चलिए तो एक्सियल लाइन पर, ठीक है ना, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के रूप में मैग्नेटिक फील्ड का formula mu naught two M बटा फोर पाई आर क्यू होता है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन आपका कर रखा है चौंतीस में कि magnetic field intensity on the equatorial line due to a site magnetic dipole moment R distance. तो इक्वाटोरियल लाइन पर में टू खाली नहीं होता, क्या नहीं होता, टू नहीं होता है, इस बात को याद रखना। तो टू नहीं होगा, लेकिन इसमें माइनस होता है, बस ये याद रखना, ये टू नहीं होता, इसमें माइनस नहीं होता है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा B is the right. Clear. इसमें माइनस में होगा, सॉरी माइनस में होगा, उसमें माइनस नहीं होता है एक्सियल लाइन पर, लेकिन इसमें इक्वाटोरियल पर माइनस होता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the right. चलो ठीक है, तो आपको एक चीज़ आपको भी बता देता हूँ कि अगर इक्वाटोरियल पर मैग्नेटिक फील्ड और एक्सियल पर मैग्नेटिक फील्ड के बीच संबंध पूछे तो ये भी याद रखिएगा कि जो आपका एक्सियल लाइन पर जो आपका क्या होता है मैग्नेटिक फील्ड का जो फार्मूला होता है, सॉरी एक्सियल लाइन पर, किस पर, एक्सियल लाइन पर, वो आपका बराबर होता है two into magnetic field equatorial line के। समझ में आया, ये तो आप फार्मूले में दे सकते थे। चलो आगे, और दोनों में नीचे में बटन क्या होता है, आर क्यू ही होता है। चलिए पैंतीस का देख लीजिए, torque acting on a bar magnet place in uniformly magnetic field. Uniform magnetic field में एक, ठीक है ना, हम लोग मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट को, मैग्नेटिक डायपोल को रखते हैं, एक बार मैग्नेट को रखते हैं, तो उस पर टॉर्क कितना रखता है, लगता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा option number B is the right, torque बराबर होगा एम बी साइन थीटा। और वहाँ पर क्या होता है इलेक्ट्रिक में, उसमें होता है आपका, आ, पी ई साइन थीटा। ठीक है, चलिए आगे यहाँ पर देख लीजिए छत्तीस में क्या कहता है, when a bar magnet place perpendicular to the external magnetic field then potential energy is. तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, कैसे रखा जा रहा है, परपेंडिकुलर रखा जा रहा है, तो परपेंडिकुलर रखा जाएगा जी, तो उस कंडीशन में आपका पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, तो आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जीरो, जीरो लगेगा, नहीं लगेगा। परपेंडिकुलर में कॉस थीटा ना आता है, तो क्योंकि कॉस थीटा आने की वजह से क्या होता है, कॉस 90 डिग्री सन जीरो, जीरो के बराबर हो जाता है, इसलिए हम परपेंडिकुलर में जीरो हो जाएगा एनर्जी, ठीक है। चलिए आगे, आगे था what is CGS unit of the magnetic flux. Magnetic flux का सीजीएस यूनिट क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स का सीजीएस यूनिट क्या होता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मैक्सवेल, ठीक है, याद रखना। आगे चलते हैं, आगे आपका 38 में कर रखा है कि S unit of magnetic field intensity, magnetic field intensity का एसआई मात्रक क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का, तो इसका भी फार्मूला आपका वही हो जाएगा, यानी कि टेस्ला ही हो जाएगा। मैग्नेटिक फील्ड बोलो यार, चाहे मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी बोलो, दोनों तो सेम ही है, यानी कि ऑप्शन नंबर सीधा राइट। चलो ठीक है, चलिए आप देखिए इंपॉर्टेंट subjective question 2 नंबर में पूछे जाने वाला, ये मोस्ट भी भी आई है बॉस, याद रखिएगा, आपको नहीं आएगा तो जे कहिएगा सी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोरेंस फोर्स आप क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Define the magnetic field intensity, ये भी इंपॉर्टेंट है। Define the magnetic dipole moment, ये भी इंपॉर्टेंट है। What do you means by pole strength of the magnet, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि सबसे ज़्यादा अगर इंपॉर्टेंट की बात करी जाए कि लोरेंस फोर्स और एक पोल स्ट्रेंथ वाला, ठीक है। और डिफाइन मैग्नेटिक फ्लक्स, ये तो इंपॉर्टेंट है ही जी। इसमें मैंने पाँच को दिया, पाँचों का पाँचों लाजवाब क्वेश्चन है, ठीक है ना, तो हम बना के धज्जियाँ उड़ा दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद भी कर लीजिएगा। चलिए 5 नंबर में आप देख लीजिए, 5 मार्क्स में सेक्शन बी में क्या, find out the expression of acting force on moving charge in magnetic field, ठीक है ना। और दूसरा what is cyclotron, explain the principle and working with figure, ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट objective question मैंने करा दिया और इसके साथ साथ subjective भी करा दिया, ठीक है। तो इस तरह का वीडियो के करते हैं समाप्त, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहना। Okay, good bye.